Hello everyone, welcome to Medhasvi institute. Students, आज हम पढ़ेंगे सेल डिवीजन में प्रोफेज। प्रोफेज के आगे हम टाइप्स पढ़ेंगे, फिर प्रोफेज के बाद हम मेटाफेज, एनाफेज एंड टेलोफेज की बात करेंगे। स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं, सबसे पहले आप हमें फॉलो कर सकते हैं स्टूडेंट्स Facebook page पे, आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। एंड आप हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, या आप सिंपल आप MEDHASVI INSTITUTE सर्च कर सकते हैं, जहां पे आप टेलीग्राम पे हमें ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज कोई भी क्वेरीज हो स्टूडेंट्स, आप हमें मेल आईडी पे मेल कर सकते हैं, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। लास्ट टाइम हमने सेल साइकिल के बारे में पढ़ा था, हमने इंटरफेज पढ़ी थी, हमने G zero which is resting phase and quiescent phase के बारे में पढ़ा था, हमने इसके बारे में डिस्क्रिप्शन में पढ़ लिया है। आज हम बात करेंगे प्रोफेज की। स्टूडेंट, प्रोफेज में क्या है, पहला पॉइंट है condensation of chromosome. Condensation of chromosome होने से क्या होगा, देखो आप अगर मान लो एक प्लेट है, यहाँ पे बहुत छोटे-छोटे से बैक्टीरिया पड़े हैं, क्या आप इन्हें सिंगल सिंगल देख सकते हो? नहीं देख सकते। लेकिन अगर यही बैक्टीरिया अमाउंट में ज्यादा हो जाए या कंडेंस हो जाए तो आपको एक छोटा सा बिंदु नजर आएगा, राइट। तो आपको वो बिंदु नजर आएगा जिसकी पहचान आप कर सकते हो। तो वैसे ही यहाँ क्या होता है, मान लो ये अब न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम दूर दूर पड़े हैं, दूर दूर पड़े हैं तो वो क्लियरली विजिबल नहीं है, लेकिन जैसे ही वो पास पास आएंगे वो क्लियरली विजिबल होना शुरू हो जाएंगे। That is condensation of chromosome. Clear? तो वो कुछ इस तरह से दिखना शुरू होंगे। बात समझ में आई स्टूडेंट? साथ ही में क्या होगा, जो बाहर सेंट्रियोल होगा वो स्टार्ट करेगा मूव करना। देखो दो पार्ट होते हैं ना, सेंट्रियोल डिवाइड हो चुका है। कब डिवाइड हुआ है सेंट्रियोल, मैंने आपको पिछले वीडियो लेक्चर में बताया है, जिसने नहीं देखा है वो कृपया पिछला वीडियो लेक्चर जरूर देखें, तभी आपको ये वाला वीडियो लेक्चर समझ आएगा। जिस टाइम पे जी वन एस फेज में क्या होता है, DNA डबल होता है, उसी फेज में सेंट्रियोल भी क्या होता है, डबल होता है। तो अभी क्या होगा, सेंट्रियोल नॉर्थ पोल की तरफ जाना शुरू होगा। मान लो ये एक पूरा सेल है, तो इसका नॉर्थ पोल कहां पे हुआ, अपर साइड पे, राइट, और साउथ पोल कहां हुआ, लोअर साइड पे। तो सेंट्रियोल यहां नॉर्थ पोल की तरफ आना शुरू होगा एंड साउथ पोल में क्या होगा, इसका दूसरा पार्ट होगा सेंट्रियोल का, और साथ ही में इससे क्या निकलनी शुरू हो जाएंगी, एस्टर रेज। बात समझ में आई? तो एक सेंट्रियोल यहां होगा, एक सेंट्रियोल नॉर्थ पोल की तरफ जाएगा। क्लियर? साथ ही में अंदर क्या हुए, condensation of chromosome. Chromosomal material condense to form compact mitotic chromosome. तो अभी क्या बना देगा, कॉम्पैक्ट और कॉम्पैक्ट क्रोमोसोम बना देगा जो विजिबल होंगे। माइटोटिक क्यों कहा, क्योंकि ये माइटोटिक फेज में हो रहा है। बात समझ में आई? And are composed of two chromatid each other. तो अभी देखो जैसे ही ये कंडेंस हुए, हालांकि DNA जो डबल है वो तो एस फेज में हो चुका है, लेकिन यहां पे ये क्लियरली आपको इस तरह से सिस्टर क्रोमेटिड के साथ दिखना शुरू हो जाएगा, राइट। बीच में क्या होता है, सेंट्रोमियर, और चारों तरफ और क्या लगे होंगे, काइनेटोकोर, जिनका हम फंक्शन धीरे धीरे समझेंगे।
बात समझ में आई? चलो अभी स्टूडेंट्स नेक्स्ट फेज में क्या होगा, ester formation will take place. हमें पता है एस्टर फॉर्मेशन होगी and two ester together with spindle fibre form mitotic apparatus. तो अभी क्या होगा, दो एस्टर साथ में मिलके क्या बनाएँगे, माइटोटिक एपरेटस बनाएँगे। दैट मींस दो एस्टर साथ में मिलके एक स्पिंडल फाइबर की फॉर्मेशन करेंगे। तो अगर इस तरह से आपके पास सेल है तो इसमें क्या है, दोनों तरफ पे सेंट्रियोल प्रेजेंट है एंड सेंट्रियोल में पहले एस्टर रेज थी, अभी एस्टर रेज ने खुद को ज्वाइन करना शुरू किया तो दो एस्टर रेज ने एक बड़ा सा स्पिंडल फाइबर बना दिया। साथ ही में क्या होगा, जो इधर क्रोमोसोम होंगे वो भी आपको विजिबल होंगे। बात समझ में आई? इस तरह से दो सिस्टर क्रोमेटिड बीच में सेंट्रोमियर से अटैच्ड होंगे। Under the microscope, cell do not show Golgi complex, endoplasmic reticulum and nucleolus and nuclear envelope. So very important according to your exam point of view that these organelles are not visible under the microscope. That means Golgi complex भी क्या हो जाएगा, disappear, endoplasmic reticulum भी क्या हो जाएगा, disappear, and nucleolus भी क्या हो जाएगा, disappear. Nuclear envelope भी disappear हो जाएगा, राइट? एंड जैसे ही न्यूक्लियर एनवेलप डिसअपियर होता है आपकी नेक्स्ट स्टेज शुरू हो जाती है, दैट इज मेटाफेज। बात समझ में आई? Now complete disintegration of nuclear envelope marks the start of second phase. ये मैं आपको बता चुका हूं यहीं पर कि जैसे ही न्यूक्लियर एनवेलप क्लियरली डिसइंटीग्रेट हो जाए आपकी सेकंड फेज शुरू हो जाएगी। Clear? At this stage metaphase chromosome is made up of two sister chromatid. तो क्या होगा, दो सिस्टर क्रोमेटिड से बना है, हम बात कर चुके हैं, which are held together by the centromere. तो किसने इनको पकड़ के रखा है, सेंट्रोमियर ने। The plane of alignment of the chromosome at metaphase is referred to as the metaphase plate. Now what is metaphase plate? बहुत इंपॉर्टेंट है according to exam point of view. बच्चे ये क्या होंगे, मान लो ये नेक्स्ट मेटाफेज का मैं डायग्राम बना देता हूं। अब मान लो ये एक सेल है आपके पास, यहाँ पे सेंट्रोसोम है, यहाँ भी सेंट्रोसोम है। अभी जो ये क्रोमोसोम्स थे ये सेंटर की तरफ आने शुरू हो जाएँगे। कहाँ की तरफ आएँगे, सेंटर की तरफ। सेंटर की तरफ ये खुद को अलाइन कर देंगे इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से एक ने अलाइन किया, दूसरा भी खुद को इस तरह से अलाइन करेगा। तो मान लो आपके पास यहाँ पे ये क्रोमोसोम्स है, राइट। अभी यहाँ पे क्या होगा, तीनों अलाइन हो गए सेंटर में, एंड then जब ये तीनों अलाइन होंगे सेंटर में, इस प्लेट लाइक स्ट्रक्चर को कहेंगे जो सेंटर में बनेगा, दैट इज मेटाफेज प्लेट। बात समझ में आई? सो, अभी क्या होंगे, तीनों के तीनों क्रोमोसोम स्पिंडल फाइबर से अटैच होंगे थ्रू काइनेटोकोर, जो सेंट्रियोल से एक पॉइंट पे एंड करेगा और दूसरा पॉइंट काइनेटोकोर पे एंड करेगा। दोनों साइड से ये स्पिंडल फाइबर इन्हें पकड़ लेंगे। बात समझ में आई?
Clear? Now spindle fibre attach to kinetochore, जो मैं बात कर चुका हूं, of chromosome. Chromosome are move to spindle equator. तो अभी क्या होगा, इक्वेटर की साइड मूव करना शुरू करेंगे, ठीक है। अभी मतलब पोल्स की साइड मूव करना शुरू करेंगे। इसके बाद अभी सिर्फ इन्होंने इक्वेटर, अभी कहाँ है, इक्वेटर पे है ना, तो अभी इक्वेटर पे ये काइनेटोकोर से अटैच हुए हैं। धीरे धीरे ये अब कहाँ की तरफ मूव करेंगे, पोल की तरफ। कैसे मूव करेंगे, देखो जो स्पिंडल फाइबर है वो क्या करना शुरू करेंगे, अब कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू करेंगे। बात समझ में आई? कॉन्ट्रैक्ट करने पे क्या होगा, जैसे ही स्पिंडल फाइबर को कॉन्ट्रैक्ट किया जाएगा, ये एकदम से बीच में से क्या कर देगा, सिस्टर क्रोमेटिड्स को अलग कर देगा, और इनके अलग होने से ये ऑपोजिट पोल की तरफ मूव करना शुरू करेंगे, जहां पे क्या होगा, जिसे हम क्या कहेंगे, न्यूक्लियर डिवीजन कहेंगे। बात समझ में आई? नाउ एनाफेज, एनाफेज बहुत छोटी सी होती है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है। क्या होता है, क्रोमोसोम स्प्लिट हो जाते हैं एंड क्रोमेटिड सेपरेट हो जाते हैं। तो अभी क्या होगा नेक्स्ट स्टेज में, जो क्रोमेटिड हैं, देखो ये क्या थे, ये एक क्रोमोसोम है जिसके दो दो क्रोमेटिड हैं। देखो इन दोनों को क्या कहेंगे, सिस्टर क्रोमेटिड, ठीक है। तो अभी क्या है, ये सिस्टर क्रोमेटिड एक जगह से तो इधर स्पिंडल फाइबर ने पकड़ा है, दूसरी जगह से इधर। तो अभी यहां से ये दो इधर की तरफ मूव करेंगे और ये दो ऑपोजिट पोल की तरफ मूव करेंगे। बात समझ में आई? तो इस तरह से सिस्टर क्रोमेटिड क्या होते हैं, ऑपोजिट पोल की तरफ मूव करना शुरू करते हैं। Now chromatid move to opposite pole. Simple, clear हुई यहां तक बात? तो आगे चलते हैं। आप देखो अब डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन में देखो, सबसे पहले ये सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं और this one is centromere. This is how chromosomes looks like. Clear? Now in this stage, this one is prophase in which nuclear membrane disappears and chromosomes start assembling towards the equator and chromos-, uh, and then the centriole moves towards the opposite pole. So all these functions are, uh, happening in this cell. Clear? क्या हो रहा है, तीनों के तीनों फंक्शन जो है वो एक साथ हो रहे हैं। Clear? So all these functions are performing by, uh, are performing in prophase stage. Clear? Now next one is metaphase, in which all the chromosome aligned in the center. Clear? And this center alignment is called metaphase plate. Now you got it that this central assignment is called metaphase plate, and these chromosome now attached with spindle fiber on both sides with which, uh, kind of structure, that is kinetochore. So kinetochore actually helps, or it's a kind of, uh, हम बोल सकते हैं प्रोटीनेशियस सब्सटेंस बोल सकते हैं जिसे, जिससे क्या होंगे, स्पिंडल फाइबर अटैच्ड होंगे। बात समझ में आई? Now next one is, now this one, this is the another representation of metaphase plate.
Clear? So this one is metaphase plate. This is how chromosomes looks like at metaphase plate. Clear? So these chromosomes are attached with spindle fiber. Now, now in next stage, this one is anaphase. Now how anaphase performed in this structure, that these chromosomes moves towards the opposite pole and these chromosomes stretched by or pulled by these spindle fibers. Clear? तो spindle fiber क्या करेंगे? Shrink करेंगे, हम बोलेंगे stretch करेंगे या contract करेंगे so that ये opposite pole की तरफ इन्हें खींच सके। बात समझ में आई? Now this one is telophase. So how telophase looks like in this diagram? Chromosome cluster at opposite spindle pole and their identity is lost as discrete elements. Now what will happen in this stage? Now you got it how prophase occur. Now this stage is just opposite to prophase. Pro, we can call it reverse pro, uh, reverse prophase. What we can call it? Reverse prophase. So telophase is all, uh, also named with reverse prophase. क्या होता था प्रोफेज में? प्रोफेज में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर होती थी एंड सेंट्रियोल जो है पोल्स की तरफ जाते थे। तो अभी देखो पोल से कहाँ आ रहे हैं? सेंटर की तरफ। And nuclear membrane will appear and chromosome start decondensation will take place in chromosomes. Now what will happen, what would, या हम बोल सकते हैं किस तरह से हुआ था प्रोफेज में? क्लियर? तो किस तरह से हुआ था बच्चे प्रोफेज में कि सारे के सारे क्रोमोसोम्स क्या हुए थे? कंडेंस हुए थे, right? But in this phase all the chromosome start decondensation, या हम बोल सकते हैं decondensation will take place at telophase. Clear? So now chromosomes are no longer visible. Why? Because they are decondensed. Clear? Now you can see these furrows here. क्या होते हैं ये फरो? ये बच्चे आफ्टर टीलोफेज, या हम बोल सकते हैं टीलोफेज के बिल्कुल एंड में फरो बनेंगे, which are, uh, initiative for what? For what? For cleavage, या जिसे हम बोल सकते हैं cytokinesis. So cytokinesis performed after the formation of furrow. Clear? So this is how telophase looks like. Now next one is cytokinesis. So these are furrows. Next time क्या होगा? These furrows will elongate and start dividing cells into two parts. So अंदर की तरफ को elongate करेंगे और सेल को कितने पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे? दो पार्ट्स में। बात समझ में आई? तो अभी सेल क्या हो जाएगा? दो पार्ट्स में with proper division of cytoplasm. ऐसा नहीं होगा कि बहुत छोटे-छोटे साइटोप्लाज्म बनेंगे, या ऐसा नहीं होगा बहुत एक सेल से बहुत छोटे-छोटे सेल्स बनेंगे। ऑलवेज इक्वल, uh, या हम बोल सकते हैं इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है साइटोप्लाज्म इन डॉटर सेल्स में। अभी जो ये दो सेल्स बने, these are daughter cells, right? So parent cell से क्या बनते हैं, हमेशा डॉटर सेल्स बनते हैं विद इक्वल नंबर ऑफ या equal equal amount of cytoplasm. Clear? बाकी हमें पता है ही कि किस तरह से जो न्यूक्लियर डिवीजन है वो हुई है और किस तरह से न्यूक्लियस इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, बट साइटोप्लाज्म भी क्या होगा, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा। So this is how cytokinesis will take place. Appearance of furrow during cell division. At which stage? Telophase. Clear? Now next one is in plant cell, wall formation start in the center of the cell and grow outward to meet the existing lateral walls. So now this one is very important, how in plant cell formation of, या हम बोल सकते हैं how in plant cell cytokinesis will take place. Now you can see here, for example, this one is a plant cell. Uh, let me clear it. So, so you can see that this one is a plant cell. So in this cell, these furrow formation will take place at telophase. Now what will happen for cell wall, right? So ये बच्चे जब भी ये फरो की फॉर्मेशन होगी, this one is for cell membrane. Cell wall के लिए क्या होगा, अंदर से एक डिवीजन शुरू होगी, या हम बोल सकते हैं wall formation starts from the center of the cell. तो वॉल की जो फॉर्मेशन है वो सेंटर से स्टार्ट होगी, राइट? अंदर की तरफ तो फरो बनेंगे, लेकिन wall formation start from the center and अंदर की तरफ जो साइटोप्लाज्म डिवाइड होगा वो इस तरह से होगा, एंड जो वॉल यहाँ से बनेगी वो आउटवर्ड बनेगी। हमें पता है ना वॉल कहाँ होती है, cell wall outside of the cell membrane. So this is how cell wall formation take place in case of plant cells. Clear? Formation of new cell wall begins with the formation of simple precursor. तो नए सेल वॉल की शुरुआत एक बिल्कुल सिंपल सा precursor, that means there is kind, kind of, there is a kind of elongation, that is precursor called cell plate. So this one is called cell plate, which is a precursor for the cell wall. यहीं से तो बननी शुरू होती है सेल वॉल। प्रिकर्सर मींस जहाँ से शुरुआत हुई है, जो सबसे शुरुआती चीज है या जो सेल वॉल से पहले का स्ट्रक्चर है, that represent the middle lamella between the walls of two adjacent cells. तो बच्चे ये बाद में किस चीज में ग्रो करेगा, as a middle lamella which can actually separate the plant cells. Clear? So next one is meiosis. तो आपने माइटोसिस में क्या पढ़ा, जो आपको याद रखने वाली चीज है, एक बार हम देख लेते हैं। स्टूडेंट्स आपने पढ़ा देखो आपने क्या देखा कि एक सेल था, ये शुरू हुआ, जी वन फेज में गया। नाउ जी वन फेज में इसकी ग्रोथ हुई, मेटाबॉलिज्म, एवरीथिंग, सारी चीजें मतलब डबल होती गई, ठीक है, everything got double. Now next, in next phase which is S phase, यहाँ पे क्या हुआ, in this phase DNA replication take place. With DNA replication centriole भी कैसा हुआ, डबल हुआ। बात समझ में आई? इन जी टू फेज क्या हुआ, जी टू फेज में, जी टू फेज में क्या हुआ, स्ट्रक्चरल एलिमेंट डबल हुए, दैट इज प्रोटीन। अभी जब DNA डबल हुआ, मैंने आपको पिछले वीडियो लेक्चर में ये बात समझाई है किस तरह से जो DNA डबल होगा और किस तरह से अगर क्रोमोसोम यहाँ पे ऐसा दिख रहा है तो एस फेज में ये कैसा दिखेगा, इस तरह से सिस्टर क्रोमेटिड के साथ ये क्रोमोसोम दिखेगा। बात समझ में आई? क्लियर? तो अभी देखो क्या है, जी टू फेज होती है, that is gap two phase, right? बच्चे इस पूरी फेज को क्या कहा जाता है, इंटरफेज। क्या कहेंगे, इंटरफेज, जो कितने टाइम के लिए होगी, 95% जो टाइम है वो इंटरफेज में ही जाएगा। दैट मींस एक ह्यूमन सेल को डिवाइड होने में अगर 24 आवर्स लगते हैं तो इसका 95% तो प्रिपेयरिंग फेज, जिसको प्रेपरेटरी फेज भी कहा जाता है, दैट इज इंटरफेज, यहीं पर ये सारा टाइम इन्वेस्ट होगा। And after that cell enters into the mitotic phase, in which mitotic divides into prophase, metaphase, anaphase and telophase, right? Prophase, metaphase, anaphase and telophase. बात समझ में आई? तो बच्चे अब इन चारों स्टेजेस को हम पढ़ चुके हैं, लेकिन अब हुआ क्या, मान लो मेरे पास चार क्रोमोसोम थे। How many chromosomes I have in this, uh, in the starting of the cell division? 4 chromosome, which is 2n. ऐसे मान लेते हैं 2n, n means 2. So that is how 4 chromosome will take place, right? So in the starting we have 4 chromosomes, but after the meiotic division, after, after the mitotic division, how many chromosomes do we have? 4 chromosomes, right? But यहाँ पे जैसे सिस्टर क्रोमेटिड्स बने थे, अभी यहाँ पे 4 क्रोमोसोम्स जो होंगे हमारे पास वो सिस्टर क्रोमेटिड नहीं होंगे, सिंपल वाले होंगे जैसे इनिशियली हमारे पास थे। क्लियर? सो क्या होगा, जो इनिशियली हमारे पास जैसे थे वैसे वैसे ही दो सेल, डॉटर सेल यहाँ पे बन जाएँगे with 4 4 chromosomes. Clear? This is how meiotic mitotic division will take place. Clear?
Now next one is meiosis. Students, in next video lecture, we will understand how meiosis, uh, let me change the pointer color. Now in next video lecture, we will understand how meiosis will take place in germ cells, right? So we know that only in germ cell meiosis will take place. Clear? In it will never happen in any other cell of the body, but only in germ cells. Why? Because germ cell produce gametes, and gametes always are n in number, which is half of the full chromosome. Clear? So in ne-, next video lecture, we will understand how meiosis will take place in germ cells. Till then, you have to watch our previous videos where we have explained diversity and cell division part 1, where we have to understand that how cell cycle will take place in human body or in any other cell. Clear? So students, आपको सब्सक्राइब करना है सो दैट नेक्स्ट वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिले। आपको, अ, Facebook page पे जाकर लाइक करना है सो दैट आपको बहुत सारे क्वेश्चंस जो हम डेली के अपलोड कर रहे हैं वो आपको मिलते रहें। एंड, uh, आपको टेलीग्राम पर हमें ज्वाइन करना है थ्रू, आप टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हैं सीधा MEDHASVI INSTITUTE के नाम से। क्लियर? एंड सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ सो दैट वो भी एक फ्री वीडियो लेक्चर्स यहाँ से देख सकें। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर हमारी मियोसिस की होगी जहां पर हम मियोसिस समझेंगे। Till then, thank you so much, thanks for watching.